समाजवादी पार्टी के पूर्व राज्य मंत्री अनीस मंसूरी जी हमारे साथ हैं और छठे चरण के चुनाव को लेकर साइकिल की रफ्तार तेज करने के मकसद से इस समय संतकबीरनगर में मौजूद हैं। उन्हीं से जानते हैं कि छठे चरण के रण में साइकिल कितनी साइकिल की रफ्तार कितनी तेज होगी।
अभी तक जो चार चरणों के चुनाव हुए हैं और पांचवें चरण का चुनाव कल होने जा रहा है, हम लोग पश्चिम से और पूर्वांचल की तरफ बढ़ रहे हैं प्रचार करते हुए लगातार डेढ़ महीने से। तो मुझे जो पश्चिम का माहौल बना और उस माहौल से कहीं कहीं इतना फ़र्क पड़ा है कि हम हर चरण में जैसे जैसे पूर्वांचल की तरफ बढ़ रहे हैं वैसे वैसे समाजवादी पार्टी का पलड़ा भारी होता चला जा रहा है। माननीय अखिलेश यादव जी जिस तरीके से प्रचार कर रहे हैं और uttar pradesh की जनता बदला बदलाव के मूड में है, ऐसे में उनको हर जाति, धर्म, समुदाय, हर बिरादरी का समर्थन भरपूर मिल रहा है। और मुझे ऐसा लगता है कि समाजवादी पार्टी ये जो कल का चुनाव होगा, ये पांचवें चरण का चुनाव होगा, वो बहुमत के बहुत करीब पहुंच चुकी होगी और छठे चरण के चुनाव में हम सरकार बनाने के लायक हो जाएंगे, ऐसा महसूस हो रहा है।
पश्चिम में लगभग क्या मानते हैं कितनी सीटें समाजवादी पार्टी जो है हासिल कर पाएगी?
देखिए, पहले चरण का जो चुनाव हुआ अट्ठावन सीटों का, उन अट्ठावन सीटों में समाजवादी पार्टी तकरीबन 45 से 44 सीट जीतने जा रही है। दूसरे चरण के चुनाव में जो वो चुनाव हुआ दूसरे चरण का, उसमें भी पचपन सीटों पे कमोबेश बयालीस से पैंतालीस के बीच में है। और तीसरे चरण का जो चुनाव हुआ उसमें भी ऐसी स्थिति बनी हुई है। तो पश्चिम से जो चुनाव का माहौल बना है, जो टेम्पो बना है, वो बनता जा रहा है। मुझे ऐसा लगता है कि अभी जो ये तीसरे चौथे चरण का चुनाव लखनऊ का हुआ अवध का, इस अवध तक हम डेढ़ सौ से ऊपर सीटें जीत चुके हैं, जो हमारा अपना सर्वे कहता है।
क्या मानते हैं कि पश्चिम में साइकिल की जो रफ्तार थी और पूर्वांचल में योगी का गढ़ है, तो वहाँ रफ्तार धीमी नहीं पड़ेगी समाजवादी पार्टी की?
मुझे ऐसा लगता है कि योगी जी अपने गढ़ में ही चुनाव हारने जा रहे हैं। पूरे प्रदेश के अंदर देखिए, कोई पश्चिम पूरब की बात नहीं है, पूरा प्रदेश uttar pradesh की आताताई सरकार से बिल्कुल त्रस्त है। किसान बुरी तरह से त्रस्त है। सबसे ज़्यादा अगर इस सरकार का असर हुआ है तो किसानों पे हुआ। सबसे ज़्यादा अगर कोई परेशान हुआ तो किसान हुआ है। आज किसान उनके सर, इस सरकार के बिल्कुल खिलाफ हैं। नौजवानों को नौकरी नहीं मिली, बिल्कुल खिलाफ है। और उसके बाद लघु एवं कुटीर उद्योग मृत्युशैया पे पड़े करा रहे हैं, इसलिए छोटे और मझोले मझोले व्यापारी भी सरकार से त्रस्त हैं।
छात्र भी त्रस्त हैं। तो आज योगी जी जो चुनाव प्रचार में जा रहे हैं, मोदी जी जा रहे हैं, अमित शाह जी जा रहे हैं, इनको uttar pradesh के चुनाव में जा करके अपने पाँच साल की रिपोर्ट कार्ड को ले जा करके जनता के बीच में वो पेश करना चाहिए कि हमने पाँच साल में आपके लिए काम किया। लेकिन ये अपनी रिपोर्ट कार्ड ना पेश करके ये इस देश के अंदर नफ़रत की राजनीति करके कभी जिन्ना की बात करते हैं, कभी पाकिस्तान की बात करते हैं, कभी औरंगजेब की बात करते हैं, कभी बुलडोजर बाबा बन जाते हैं। ये बेबुनियादी बातें करके uttar pradesh की जनता को बरगलाने की, की कोशिश की। लेकिन मैं मुबारकबाद देना चाहता हूँ, धन्यवाद देना चाहता हूँ कि इस 2022 के चुनाव में यहाँ की जनता बदलाव के मूड में है। तो जितने भी पांसे फेंसे, झांसे फेंके, पांसे फेंके भारतीय जनता पार्टी ने, हथकंडे अपनाए, यहाँ के जनता ने, सभी सर्व समाज के लोगों ने उस हथकंडे को उन्होंने ना, नाकाम कर दिया, उस उनके झांसे में आए नहीं। इसलिए यहाँ पर जो विकल्प के रूप में उभरे हैं अखिलेश यादव जी, uttar pradesh की जनता माननीय अखिलेश यादव जी को दूसरी बार मुख्यमंत्री बनाने के मूड में है, ताकि uttar pradesh के अंदर नौजवानों, बेरोजगारों के अंदर और किसानों के अंदर उनके चेहरे पर खुशी आने का काम।
अनिल जी, एक बड़ा सवाल उठता है कि मुस्लिम वोटिंग में जो है ध्रुवीकरण के लिए जो है बसपा भी काम कर रही है, डॉक्टर अयूब और ओवैसी भी संतकबीरनगर में दौरा कर चुके हैं और कमोवेश जो है बिखराव मुस्लिम मतदाताओं में देखने की बात आ रही है जो है उस डैमेज को कैसे समाजवादी पार्टी कंट्रोल करेगी? ओवैसी और डॉक्टर अयूब जैसे लोग जो है कितना मुस्लिम मतदाताओं में बिखराव ला पाएंगे?
देखिए, डॉक्टर अयूब की बात तो वो तो दगा हुआ कारतूस है, वो कारतूस दग गया, उसमें कुछ नहीं बचा और यहाँ पर भी वो बुरी तरह चुनाव हारने जा रहे हैं, उनकी राजनीति खत्म हुई है। रही बात ओवैसी जी की, यहाँ पर अब uttar pradesh के अंदर जनता बदलाव के मूड में है। यहाँ हिंदू मुसलमान का चुनाव नहीं है, ध्रुवीकरण का चुनाव नहीं है। भारतीय जनता पार्टी बराबर कोशिश कर रही है कि ध्रुवीकरण हो जाए, लेकिन अब क्या करोगे, यहाँ का नौजवान जो हिंदू समाज का जो तीन बार से उनको चुनाव में जिताने का काम किया, आज आरक्षण पर डाका डाल दिया। दलित समाज के लोग नाराज़ हैं, पिछड़े वर्ग के लोग नाराज़ हैं, उनकी नाराज़गी कहीं ना कहीं भारतीय जनता पार्टी के प्रति है, आक्रोश है। और दूसरी बात, वो जो किसान है, सबसे ज़्यादा दिक्कत हुई साणों से, उनके खेत को चर गया। आज महिलाओं के अंदर इस सरकार के प्रति आक्रोश है, उनका पति रात भर खेतों में सोता है, दिन भर काम करता है, घर के अंदर सियानी लड़कियां बहुएं हैं, डर के मारे दहशत के साए में बेचारी सोती हैं। आज उनके अंदर ज़बरदस्त आक्रोश है कि सरकार पाँच साल में हमारे भरपूर नींद नहीं आई मुझको।
नहीं जी, इस तरह से मुस्लिम मतों की हम बात कर रहे हैं कि डॉक्टर अयूब ओवैसी जिस तरह सपा पर मुखर हो रहे हैं, अपना जो है तीर चला रहे हैं, जुबानी जंग उनकी तेज है, तो और बसपा ने भी जो है अकलियत का प्रत्याशी दिया है, तो बसपा के जो प्रत्याशी हैं आफ्ताब आलम जी यहाँ से हैं, तो क्या मुस्लिम मत उनके साथ नहीं जाएगा? आखिर नहीं जाएगा तो क्यों नहीं जाएगा?
देखिए, यहाँ के मुसलमानों ने तकरीबन छः महीने से देखा बहन जी अपने कोठी में कैद हो गई, वो चुनाव में त्रिकोणीय संघर्ष में आ नहीं पाई। अब जानिए क्या उनका कारण रहा होगा कि क्यों नहीं वो मुसलमानों को अपने तरफ कर पाई या चुनाव में पूरी तरह से अपने आप को वहाँ अपना खंबा गाड़ने में कामयाब नहीं हो पाई। तो कहीं ना कहीं मुसलमानों के मन में भ्रम है कि बहन जी की सुस्ती, बहन जी की खामोशी, ये भारतीय जनता पार्टी को पिछले दरवाजे से फ़ायदा पहुंचाने का काम हो रहा है और भारतीय जनता पार्टी की बी टीम बनकर बहुजन समाज पार्टी रह गई है। हो सकता है कि बहन जी को भारतीय जनता पार्टी ने कुछ उनसे कमिटमेंट किया हो, या हो सकता है कि उनके भाई आनंद के ऊपर जो तमाम उनकी फाइलें जांचें चल रही हैं उसमें कुछ भारतीय जनता पार्टी ने रियायत बरतने के लिए बात की होगी। कहीं ना कहीं भारतीय जन, भारतीय जनता पार्टी से उनके समझौते हुए हैं, इसलिए वो बराबर अनर्गल बयानबाजी कर रही हैं कि मुसलमानों से ये कह रही हैं बराबर कि अपने लोगों से कह रही हैं, दलितों से कि सपा को हराने के लिए भाजपा को अगर वोट देना पड़े तो दे दीजिए। तो इससे मुसलमान अब कोई गुंजाइश रह गई क्या इसके बाद कि बहुजन समाज पार्टी मुसलमान आएगा? इसके बाद भी कोई गुंजाइश है?
तो क्या भारतीय जनता पार्टी को बहुजन समाज पार्टी जो है सरकार बनाने में मदद देगी क्या?
देखिए, बहुजन समाज पार्टी भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनाने पे आमादा है। उसकी वजह यह है कि जहाँ जहाँ समाजवादी पार्टी ने माइनॉरिटी कैंडिडेट खड़ा किए, वहाँ वहाँ बहन जी ने मुसलमान वोट को विभाजित करने के लिए, बंटवारा करने के लिए वहाँ से बहुजन समाज पार्टी ने भी मुस्लिम प्रत्याशी दे दिया। तो इस बात को मुसलमान समझता है कि ये वोट कटवा के रूप में हमारा जो मुसलमान भारत बीजेपी भाजपा बसपा से आया है, ये वोट काटने का काम करेगा। इसलिए ऐसे लोगों की तरफ इस बार का मुसलमान बिल्कुल मुखातिब नहीं है और इस बार का मुसलमान बिल्कुल बट नहीं रहा, वो बड़े दिमाग से काम कर रहा है और uttar pradesh के अंदर बदलाव लाने के लिए पूरी तरह से मुत्तहिद है, संगठित है और वो केवल केवल समाजवादी पार्टी को वोट करने का काम करेगा।
तो डॉक्टर अयूब और ओवैसी भी क्या बीजेपी की ही टीम के हैं?
मैं इनके बारे में ये देखिए, ऐसा है ना कि कहीं ना कहीं ओवैसी साहब का जो भाषण है इस प्रदेश के अंदर नफरत, जैसे अमित शाह जी बोलते हैं और योगी जी बोलते हैं, कमोवेश ऐसी ही भाषा का इस्तेमाल ओवैसी जी भी करते हैं। ये uttar pradesh और ये भारत देश गांधी का देश है, सुभाष चंद्र बोस का देश है, सरदार पटेल का देश है। यहाँ पर नफ़रत की राजनीति बहुत दिन तक नहीं चलती है। तो वो इस तरीके से नफ़रती बात करके माइनॉरिटी को बरगला करके भारतीय जनता पार्टी को फ़ायदा पहुंचाना चाहते हैं, वरना अगर बीजेपी से मिले ना होते तो जिस तरीके से वो भाषण हिंदू मुसलमान कर रहे हैं देश के अंदर, भारतीय जनता पार्टी उनको जेल में डाल देती। तो भारतीय जनता पार्टी ने उनको यही बोलने के लिए कि छोड़ा है कि इनकी बात करने से ध्रुवीकरण होगा।
क्या मानते हैं, जैसे डॉक्टर अयूब का आपने कहा कि वो दगे कारतूस हैं, तो दगे कारतूस से तो आप लोग भी समझौता कर, कर रहे थे पीछे।
कहीं नहीं समझौता कर रहे थे। हमारी पार्टी इस मूड में कभी नहीं थी और वो समझौता करने के मूड में थे। और माननीय अखिलेश यादव जी एक बहुत बड़े चुनाव के रणनीतिकार हैं और वो समझते हैं इस बात को।
तो दगा कारतूस ले क्या करते?
देखो अब देखिए आप आप बताइए कि इन, इनका कहीं पूरे प्रदेश कहीं ना तो संगठन रहा, पूरे प्रदेश के अंदर ना तो संगठन रहा, ना ये खुद कहीं पर अपने आप को स्थापित कर पाए। तो जो जो जिसकी सियासत खत्म हो जाए वो दगे कारतूस की तरह ही है, उनकी सियासत खत्म हो गई है, उनके साथ आज कोई नहीं है।